हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे, एक बड़े भाई का कमेंट आया हुआ है। उन्होंने हमसे कहा है कि मुझे Axis Bank से 2 लाख का Personal Loan चाहिए, वो भी 3 सालों के लिए। तो मुझे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, मेरी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, मेरी एज क्या होनी चाहिए, और कहा है कि मेरी सैलरी भी बता देना कि मुझे 2 लाख पे कितनी सैलरी देनी पड़ेगी और मेरी मंथली EMI क्या बनेगी 2 लाख के अमाउंट पर 3 सालों के लिए। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन किए हैं उन्होंने। तो वीडियो को लास्ट तक वॉच करिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिए Desi Details Only को। यहाँ पे हम लोग फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो आपके लिए हम बनाते रहते हैं। तो चलते हैं, पहले बहुत सारे चलते हैं Axis Bank के ऑफिशियल साइट पर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो कि आप लोग को Personal Loan provide करती है, वो प्रोवाइड करती है 50,000 से लेकर के 40 लाख तक का। आप लोग ये चीज़ देख सकते हैं कि जो Personal Loan ये लोग 40 लाख तक आप लोग को देते हैं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या लगता है वो देख सकते हैं। ये 3 महीने के लिए, मतलब कि 36 महीने के लिए, 3 साल के लिए ही आप लोग को लोन मिलता है। 3 साल के अंदर आप लोग चाहे 40 लाख का लोन ले लीजिए, चाहे आप लोग 25-30 लाख का लोन लीजिए, लेकिन डिपेंड होता है कि आपकी सैलरी कितनी है, आपका credit score क्या चल रहा है, तो उसके ऊपर आप लोग के रेट ऑफ इंटरेस्ट और Personal Loan का लेने की सारी चीज़ें होती हैं। तो Personal Loan से बात करी जाए तो इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है 12% से लेकर के 21% तक का इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है। और यहाँ पे आप लोग ये याद रखिएगा जो ये 12 से 21% तक का है, तो यहाँ पे देखो मिनिमम आप लोग का अगर credit score गुड की कैटेगरी में होगा तो आप लोग को 12% में मिल जाएगा। अगर आपका पुअर की कैटेगरी में होता है, बैड की कैटेगरी में होता है, तो 12% से 21% के बीच में पड़ता है। फिर आप लोगों को कोई भी इफेक्टिव बस इतना है कि 21% से ज़्यादा नहीं लगेगा और 12% से कम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आप लोग अपना credit score मेंटेन करके रखा करिए। और credit score होता क्या, जैसे कि आपने कोई भी लोन लिया है तो उसको चुकाया, टाइम पे चुका दिया है, तो आप लोग का credit score हमेशा मेंटेन रहता है। तो इसी से आप लोग की अथॉरिटी बिल्ड हो जाती है कि आप एक अच्छे नागरिक हैं, आप लोन पे टाइम से चुका देते हैं तो आप लोग को लंबे समय के लिए लोन मिल जाता है। तो चलिए जानते हैं कि इससे हम लोग की मंथली EMI क्या बनेगी। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं EMI calculator पर। इसकी लिंक आप लोग को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बाद में हम लोग बात करेंगे एलिजिबिलिटी और मंथली सैलरी के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग को होम लोन देखने को मिल जाएगा, Personal Loan देखने को मिल जाएगा, कार लोन देखने को मिल जाएगा। तो कार लोन की आप हम लोग को सिलेक्ट कर लेना है। अब हमें लोन कितने साल का लाख का चाहिए था, 2 लाख का। तो यहाँ पे हमने डाल दिया 2 लाख रुपए, 2 लाख, सॉरी 2 लाख रुपए, ठीक है।
यहाँ पे मैंने 2 लाख रुपए फिलअप कर दिए। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना चल रहा था, तो एक्सिस बैंक का 12% रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा था, ये आप लोग देख सकते हैं। तो एक्सिस बैंक का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 12% चल रहा है, तो यहाँ पे हमने 12 फिलअप कर दिया है। अब बात करी जाए कितने सालों के लिए चाहिए था, 3 सालों के लिए। और यहाँ पे जो उनकी मंथली किस्त जाएगी वो जाएगी 6,643 रुपये। टोटल उनको इंटरेस्ट देना पड़ेगा 39,143 रुपये। टोटल इंटरेस्ट आप लोग अगर परसेंटेज में कैलकुलेट करें तो 16% होता है। और वही अगर देखो पर ईयर के हिसाब से आप लोग का ये इंटरेस्ट रेट लग रहा है 12 23 36, तो आप लोग को देखो पर ईयर आप लोग का ये 12% इंटरेस्ट लग रहा था, तो उसी जगह आप लोग को जो टोटल इंटरेस्ट की पेमेंट करनी पड़ रही है वो करनी पड़े 39,000। इसी जगह जानते हैं कि total payment plus principal plus interest rate मिलाकर प्रिंसिपल अमाउंट वो अमाउंट हो गया जो आपने 2 लाख रुपए बैंक से लिया है, ये अमाउंट जो आपने बैंक से लिया है। और इसको अगर प्रिंसिपल अमाउंट को अगर परसेंटेज में जाने तो ये 83.6% होता है। और इसको अगर जो हम लोग बैंक को 3 सालों में पेमेंट पे करेंगे वो पे करेंगे 2,39,143 रुपये। इस EMI calculator की आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जब भी आप लोग लोन वोन की प्लानिंग करते हैं, home loan, personal loan, car loan की, तो आप लोग को बहुत ही ज़्यादा ये आप लोग का हेल्प कर देगा। जैसे एग्जांपल के लिए आप लोग मान सकते हैं कि अगर यही लोन हम 2 लाख का Personal Loan 2 सालों के लिए लेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कितना कम हम लोग को टोटल इंटरेस्ट देना पड़ रहा है। कहाँ 39,000 देना पड़ रहा था, कहाँ अब 25,000 रुपये देना पड़ रहा है। तो 13-14 हज़ार रुपये का हम लोग को साफ साफ अंतर दिखाई देता है। तो अब 11% रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को इफेक्ट पड़ती हैं। इसी तरीके से आप लोग कैलकुलेट किया करिएगा कि कम समय में देखो लोन तो आपको पेड करना करना है, लेकिन ये जो 40,000 रुपये लग रहा है ये आप लोग और कोई चीज़ में लगा देंगे तो आप लोग के ऊपर बेनिफिट होगा। और फिर डिपेंड होता है कि आप लोग की फाइनेंशियल चीज़ें कैसी चल रही हैं, तो उसके ऊपर डिपेंड होता है। तो चलिए जानते हैं और भी क्या एलिजिबिलिटी, तो इसकी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जैसे एग्जांपल के लिए मैं आप लोग को और चीज़ें क्लियर कर दूं, यहाँ पे आप लोग को एक चार्ट भी मिल जाता है जिसको आप लोग लोन अप्लाई करने के लिए प्रिंट आउट करवा करके बैंक में भी लगा सकते हैं और आसानी से आप लोग यहाँ पे बढ़िया से नॉलेज ले सकते हैं। पूरे साल जितने साल के लिए लोन लेते हैं उतने साल तक का आप लोग को यहाँ पे चार्ट बना दिख जाता है कि हर महीने हर साल कितनी जाएगी, और यहीं पे 2022 पे क्लिक कर देते हो तो हर मंथ वाइज भी आप लोग का क्लियर हो जाता है। तो चलिए चलते हैं एक्सिस बैंक की ऑफिशियल साइट पर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तो बहुत सारे आप लोग को चार्जेस, पेनल इंटरेस्ट मैं आप लोग को बता दूं, जैसे आपने अगर कोई भी लोन लेट कर दिया तो उसके हिसाब से 24% आप लोग को पर ईयर के हिसाब से 2% पर मंथ, 2% पर मंथ ओवर ड्यू आप लोग को देना पड़ेगा। 2% आप लोग का लगेगा पर मंथ के अकॉर्डिंग, तो आप लोग का 24% पर एनम, मतलब कि अगर यही 2% आपका लगेगा तो 12 दूनी 24 हुआ। अगर हर महीने अगर आप अपना इंटरेस्ट रेट ले, मतलब कि जो पेमेंट ले रहे हैं वो लेट करेंगे तो आप लोग को बहुत ज़्यादा 24% तक का आप लोग को देखना लो वो इफेक्ट पेनल इंटरेस्ट देना पड़ जाएगा। स्वैप चार्जेस की बात करी जाए तो 500 रुपये रहेंगे, और डुप्लीकेट स्टेटमेंट इशू की चार्जेस की बात करिए 250 रुपये। तो यहाँ पे कुछ स्टैंप ड्यूटी की बात करी जाए तो ये एज पर आपके स्टेट लॉ के ऊपर डिपेंड करता है, जो भी आपके जो भी आप लोग का स्टेट में जो भी कानून चल रहा है उसके ऊपर आप लोग की स्टैम्प ड्यूटी डिपेंड करती है। फॉर क्लोजर चार्जेस आप लोग को 5% 12 महीने के लिए लग रहा है, 4% 24 महीने के लिए और 3% 36 महीने के लिए और 2% फॉर ग्रेटर देन 36, जो बहुत ही अच्छे लोग होते हैं उनके लिए आप लोग को 3 साल के लिए 2% लग रहा है। बात करी जाए कि आप लोग 2 लाख का अमाउंट ले रहे हैं तो यहाँ पे देखो बहुत सारे बैंक होते हैं, बहुत सारे एलिजिबिलिटी कैलकुलेटर दिए रहते हैं, जिससे आप लोग की पता चल जाता है कि आप लोग कितने लाख तक का लोन वो इशू करवा सकते हैं। तो जैसे हमको अब मेरी मंथली सैलरी जैसे 10,000 रुपये, हमने मान लिया 10,000 रुपये मेरी मंथली सैलरी है, आपकी जितनी वो आप लोग डाल सकते हैं। और आपकी कोई भी मंथली EMI नहीं चल रही है, केवल आपको लोन चाहिए। तो अगर आपकी मंथली सैलरी 10,000 रुपये है और 12% 14%, हाँ 14% के रेट ऑफ इंटरेस्ट से आपको लोन लेना, तो आप लोग को देखो आसानी से 2 लाख का लोन मिल जा रहा है, 2 लाख 3 लाख तक का आपको आसानी से लोन मिल जा रहा है। इसी जगह अगर हम देखो ये टेन्योर इन्होंने बड़ा लंबा किया है, यही टेन्योर हमें तीन साल के लिए चाहिए। तो देखो ये देख सकते हैं कि 2 लाख का 10,000 की सैलरी पे 2 लाख का 3 सालों के लिए आसानी से लोन मिल जाएगा। तो जो भाई ने कहा था कि मुझे लोन चाहिए तो उनको आसानी से 10,000 की सैलरी पे 2 लाख का लोन मिल जाएगा। अब 10,000 से ज़्यादा होगी तो आसान, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर 10,000 से लेकिन कम ना होनी चाहिए, मैं ये ज़रूर कहूँगा। अब बात करते हैं कि यहाँ पे बात करते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या लगेगी। तो एलिजिबिलिटी हम लोग चेक कर लेते हैं कि एज क्या होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ हम लोग यहाँ पे क्लियर करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं individual who can take personal loan. तो आप लोग सैलराइड हो, सैलराइड डॉक्टर हो, एम्प्लॉयज़ ऑफ पब्लिक हो, प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज में काम करते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में एम्प्लॉय हैं और इंडिविजुअल पब्लिक कोई भी हो, तो अंडर टेकिंग आप लोग कुछ भी काम करते हो, लेकिन आप लोग कोई भी होंगे तो आसानी से Axis Bank से आप लोग Personal Loan इश्यू करवा सकते हैं। और मिनिमम आपकी एज 21 होनी चाहिए, मैक्सिमम 60 होनी चाहिए और minimum net monthly income. But ये चीज़ याद रखना, देखो यहाँ पे मैंने तो आपको मंथली इनकम बताई थी कि अगर आपकी 10,000 रुपये हुई तो 2 साल तक का आप लोग 2 लाख का आप लोग को Personal Loan मिल जाएगा। लेकिन ये डिपेंड होता है कि देखो अब हर एक एलिजिबिलिटी में हर एक जो बैंक होती है वो अपना अपना अलग अलग कैटेगरी सेलेक्ट करके रखती है। तो इनका जो क्राइटेरिया है, इन्होंने अपने क्राइटेरिया में सेलेक्ट जो इनकी एलिजिबिलिटी में है, तो उन्होंने नेट मंथली इनकम जिनकी 15,000 रुपये होगी उन्हीं को ही Personal Loan मिलेगा। चाहे आप लोग 2 लाख का लीजिए, चाहे 3 लाख का लीजिए, चाहे 4 लाख का लीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड होता है। लेकिन आपकी जो मंथली इनकम है वो टोटल 15 लाख रुपए होनी चाहिए मंथली इनकम। ये Axis Bank का क्राइटेरिया है। अब डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं तो क्या क्या लगेगा। तो duly filled application, KYC documents देने पड़ेंगे बस। तो थोड़ा इसको डीप से समझते हैं। जैसे KYC documents के लिए आप लोग पासपोर्ट दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, प्रूफ ऑफ पोसेशन, देखो आधार नंबर आप लोग को देना पड़ जाएगा, वोटर आईडी दे सकते हैं, जॉब कार्ड दे सकते हैं। तो बहुत सारी डेट ऑफ बर्थ के लिए आप लोग पासपोर्ट लगा सकते हैं, पैन कार्ड लगा सकते हैं। सिग्नेचर प्रूफ के लिए आप लोग सिग्नेचर के लिए आप लोग पासपोर्ट, पैन कार्ड, बैंक और बैंकर्स वेरिफिकेशन लगा सकते हैं। तो प्रूफ ऑफ इनकम के लिए आप लोग दो मंथ की सैलरी स्लिप देनी पड़ेगी। जैसे जो आपकी सैलरी बैंक में आती है तो आप लोग की 2 मंथ की सैलरी स्लिप देनी पड़ेगी। और प्रूफ ऑफ इनकम के और या तो 2 मंथ की बैंक स्टेटमेंट दे दें सैलरी क्रेडिट के रूप में। देखिए वही काम हुआ जो मैंने आप लोग को बताया। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स, कुछ एलिजिबिलिटी हैं आप लोग को Personal Loan लेते समय। तो ये चीज़ें आप लोग फॉलो करें, अगर आपसे मिल जाती हो तो आसानी से, बहुत कम चीज़ें, लेकिन मैं अदर बैंकों से रिलेट करूं तो बहुत कम चीज़ें हम लोग को यहाँ पे लगानी पड़ रही हैं और आसानी से Personal Loan हम लोग का मिल जाएगा। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गई, मैंने आप लोग को सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। अगर आपको तब भी कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट करिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूंगा। तो इस EMI calculator की लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोग को 10K तक पहुँचाना है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, have a good day, take care.